हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online study point पर। दोस्तों आज है 5 जुलाई 2023 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन है आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप सभी लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के पहले इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए हाल ही में एसबीआई ने अपना नया सीएफओ किसे नियुक्त किया है? तो इसका right answer option number D हो जाएगा, कामेश्वर राव कोदावंती। कामेश्वर राव कोदावंती को एसबीआई ने अपना नया सीएफओ नियुक्त किया है। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। देश के सबसे बड़े ऋणदाता भारतीय स्टेट बैंक ने जो है कामेश्वर राव कोदावंती को अपना नया मुख्य वित्तीय अधिकारी नियुक्त किया है। कोदावंती की नियुक्ति चरणजीत जो सुरिंदर सिंह अन्ना के इस्तीफे के बाद हुई है, आपने याद रखिएगा। प्यारे साथियों यहाँ पर बात हुआ है भारतीय स्टेट बैंक के बारे में। यह भारत के सबसे बड़े बैंक और सबसे पुराने बैंकों में से एक है। इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी और एसबीआई के अध्यक्ष का नाम दिनेश कुमार खारा है और एसबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है। प्यारे साथियों यहाँ पर नियुक्तियों से रिलेटेड हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। कोलकाता पोर्ट के चेयरमैन रथेंद्र रमन बने हैं और वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर आयुष्मान खुराना बने हैं। कोल इंडिया के अगले प्रमुख कौन बने हैं? पोलावरापू मल्लिकार्जुन। वर्ल्ड बैंक के चौदहवें जो अध्यक्ष बने हैं अजय बंगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे साथियों, आप सभी लोग इसे याद रखिएगा। प्यारे साथियों मैं आप सभी को यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले बता दूं, युदित सर ने आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके जनवरी से लेकर जून तक पिछले छः महीने के current affairs का PDF तैयार किया है। काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये PDF है और 600 प्रश्नों का संग्रह है। इसमें सारे जो है प्रश्न छः महीने का प्रत्येक मंथ 100-100 प्रश्न लिए गए हैं। काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये PDF है। आप सभी लोग अगर इसको Download करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है प्यारे साथियों, वहां से आप सभी लोग इसे इजीली Download कर सकते हो। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़रूर इस PDF को आप सभी लोग Download कर लीजिएगा। पिछले छः महीने के current affairs है इसमें और मात्र इसका जो है प्राइस रखा गया है फोर्टी नाइन रुपया। फोर्टी नाइन रुपये में 600 प्रश्नों का संग्रह है इसमें और प्रत्येक मंथ मंथ वाइज है इसमें। जनवरी जनवरी में 100 प्रश्न, फरवरी में 100 प्रश्न, मार्च में 100 प्रश्न, इसी तरीके से प्रश्न इसमें ऐड किए हुए हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे साथियों, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये PDF आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होगा, तो आप सभी लोग ज़रूर इसे Download करिएगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं अगले क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जो है पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजिंदर सिंह धत को। राजिंदर सिंह धत को पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं प्यारे साथियों। 101 वर्षीय व्यक्ति राजेंद्र सिंह धत को ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक द्वारा पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पुरस्कार समारोह 10 डाउनिंग स्ट्रीट में यूके इंडिया वीक रिसेप्शन के दौरान हुआ। राजेंद्र सिंह धत को उनकी उत्कृष्ट सेवा और ब्रिटिश भारतीय युद्ध के दिग्गजों को एकजुट करने की अटूट प्रतिबद्धता के मान्यता के लिए जो है इसे दिया गया। उन्होंने अविभाजित भारतीय पूर्व सैनिक संघ के पीछे प्रेरक शक्ति के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो आप सभी ने इसे याद रखिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हुआ यूके के बारे में। यूके या पश्चिमी यूरोप में स्थित एक द्वीप राष्ट्र है। इसमें चार देश शामिल हैं, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। यूके की राजधानी लंदन है और यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम ऋषि सुनक है। सम्राट यहाँ के कौन है? चार्ल्स तृतीय। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, आइए हाल ही में मिले पुरस्कारों की सूची को हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए, एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? रामचंद्र गुहा की पुस्तक रिवेल्स जो है अगेंस्ट द राज, तो इसी पुस्तक को यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया। गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 से सम्मानित किया गया शक्तिकांत दास को। इकबाल मसीहा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया ललिता नटराजन बाल अधिकारों हेतु। आरएसएल जो है क्रिस्टोफर ब्लेंड पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया पेटरसन जोसेफ को। जो अति उत्तम प्रत्यान, प्रत्यान प्राप्त जो हैदराबाद के जो है एन ए बी टी द्वारा जो है पुरस्कार जीता है। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, हाल ही में प्लास्टिक उत्पादन बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो इसका right answer friends option number C हो जाएगा, न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड जो है प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश बन गया है। फ्रेंड्स, आप सभी ने इसे याद रखिएगा। न्यूजीलैंड जो सुपरमार्केट में प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश बन गया है। न्यूजीलैंड ने फलों और सब्जियों के संग्रह के लिए सुपरमार्केट में आमतौर पर उपयोग की जाने वाली पतली प्लास्टिक की थैलियों पर प्रतिबंध लगा दिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हुआ न्यूजीलैंड के बारे में, तो न्यूजीलैंड की राजधानी कहाँ पर है? वेलिंगटन। और यहाँ के सम्राट का नाम है चार्ल्स तृतीय। प्रधानमंत्री कौन है न्यूजीलैंड के? क्रिस हिपकिंस। और न्यूजीलैंड का मुद्रा है न्यूजीलैंड डॉलर। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। आइए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हुआ देश के पहले से रिलेटेड। आइए देश के पहले से रिलेटेड 2023 के current affairs को रिवीजन करते हैं। भारत की पहली सोलर सिटी सांची हो जाएगा।
पहली under water metro train Kolkata, Bharat का पहला 5G जिला विदिशा हो जाएगा। भारत की पहली न्यू मेट्रो देहरादून। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन देखिए प्यारे साथियों, हाल ही में किसने आंध्र प्रदेश के जो है पुट्टपर्थी में साई हीरा ग्लोबल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा नरेंद्र मोदी। देखिए प्यारे साथियों, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आंध्र प्रदेश के पुट्टपर्थी में साई हीरा ग्लोबल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया। श्री सत्य साई ग्लोबल काउंसिल का नेताओं का सम्मेलन कन्वेंशन सेंटर के समर्पण के साथ मेल खाता है। कार्यक्रम का विषय क्या है प्यारे साथियों, थीम क्या है? अभ्यास और प्रेरणा। भारत की स्वतंत्रता की शताब्दी तक के युग को कर्तव्य काल नाम दिया गया है, जो विकास और विरासत दोनों को समाहित करता है। तो आप सभी इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में बात हुआ है आंध्र प्रदेश राज्य के बारे में। तो आइए हम लोग आंध्र प्रदेश राज्य को पढ़ते हैं। ऐतिहासिक रूप से आंध्र प्रदेश को भारत का धान का कटोरा कहा जाता है। यहाँ पर देखिए, कुचिपुड़ी राज्य का सबसे प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है और आंध्र प्रदेश राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को हुई थी और आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है और आंध्र प्रदेश के राज्यपाल का नाम एस अब्दुल नजीर हैं और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम जगन मोहन रेड्डी हैं। ये कांग्रेस नेता हैं प्यारे साथियों। अगर आपसे पूछे आंध्र प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है तो 11 हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या 25 है, तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस भारतीय ने स्पेन में पहला एटीपी युगल खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? युकी भांबरी। युकी जो भांबरी है, इन्होंने भारतीय, ये भाई एक भारतीय है और इन्होंने स्पेन में अपना पहला एटीपी डबल टाइटल जीत लिया है। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, आइए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से हम लोग समझ लेते हैं। भारतीय टेनिस खिलाड़ी युकी भांबरी ने स्पेन में जो है मोलरको चैंपियनशिप में अपना पहला एटीपी युगल खिताब जीता है। फाइनल मैच में जीत पक्की करने के लिए भांबरी ने दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी लॉयड हैरिस के साथ साझेदारी की। 30 वर्षीय भारतीय भांबरी जो एटीपी युगल टेनिस रैंकिंग में 58वें स्थान पर पहुंच गए हैं। Yuki Bhambri junior Australian Open खिताब जीतने वाली पहले भारतीय हैं। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा प्यारे साथियों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हुआ स्पेन देश के बारे में, तो आइए हम लोग स्पेन देश को समझते हैं। यह यूरोप में इबेरियन प्रायद्वीप पर स्थित है, जो इसमें सत्रह जो है स्वायत्त क्षेत्र शामिल हैं, जिनमें से प्रत्येक का अपना भूगोल और संस्कृति है। स्पेन की राजधानी मैड्रिड है, जो रॉयल पैलेस और प्राडो जो है संग्रहालय का घर है। प्रधानमंत्री का नाम क्या है? पेड्रो सांचेज। और स्पेन के राजा का नाम है स्पेन के फेलिप सिक्स। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। आइए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हुआ है खेल पुरस्कार से रिलेटेड, तो आइए हम लोग रिवीजन करते हैं प्रमुख खेल पुरस्कार 2023 के। संतोष ट्रॉफी 2023 जीता कर्नाटक ने, फ्रेंच ओपन 2023 नोवाक जोकोविच। देखिए रणजी ट्रॉफी 2023 सौराष्ट्र ने जीता, खेलो इंडिया गेम पंजाब यूनिवर्सिटी। तो फ्रेंड्स आप सभी ने इसे याद रखिएगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं अगले क्वेश्चन। हाल ही में फ्रेंड्स एनसीएससी के नव प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, M U Nair. M U Nair को प्यारे साथियों एनसीएससी का जो है नव प्रमुख के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो आप सभी ने ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स आइए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। सरकार ने lieutenant general M U Nair को नवनियुक्त नेशनल साइबर सिक्योरिटी जो है कोऑर्डिनेटर के रूप में नामित किया है। लेफ्टिनेंट जनरल नायर, जिन्होंने जुलाई 2022 में 28वें सिग्नल ऑफिसर इन चीफ की भूमिका निभाई थी, उनके पास साइबर युद्ध, सिग्नल इंटेलिजेंस और संचार और सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्रों में अनुभव और विशेषता का खजाना है। फ्रेंड्स याद रखिएगा। आइए फ्रेंड्स हाल ही में हुई नियुक्तियों को हम लोग रिवीजन करते हैं। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री का नाम क्रिस हिपकिंस है। एनसीबीसी के अध्यक्ष हंसराज गंगाराम अहीर हैं। इजराइल के प्रधानमंत्री का नाम बेंजामिन नेतन्याहू है। केनरा बैंक के नए सीईओ जो है एमडी बने हैं के सत्यनारायण राजू। फ्रेंड्स आइए देखते हैं अगले क्वेश्चन। हाल ही में सरकार ने डब्ल्यूटीओ में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो इसका राइट आंसर ब्रजेंद्र नवनीत हो जाएगा। देखिए ब्रजेंद्र नवनीत को डब्ल्यूटीओ में जो है भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया है। फ्रेंड्स याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। केंद्र सरकार ने जुलाई 2023 में ब्रजेंद्र नवनीत को विश्व व्यापार संगठन में भारत के राजदूत के रूप में फिर से नियुक्त किया है। उन्होंने जून 2020 में पदभार ग्रहण किया और उनका कार्यकाल जून 2023 में समाप्त हुआ। भारत जो है कोविड उपचार और निदान से संबंधित वैश्विक बौद्धिक संपदा अधिकारों के लिए छूट का विस्तार चाहता है।
डब्ल्यूटीओ का तेरहवां जो मंत्री स्तरीय सम्मेलन फरवरी 2024 में अबू धाबी में होगा। फ्रेंड्स, आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, आइए हम लोग डब्ल्यूटीओ के बारे में जानते हैं। यह एक अंतर सरकारी संगठन है जिसका उद्देश्य अपने सदस्य देशों के बीच मुफ्त और निष्पक्ष व्यापार को बढ़ावा देना है। डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी 1955 को टैरिफ और व्यापार जो है पर समान समझौते के स्थान पर की गई थी, जिसे 1948 में बनाया गया था। 2023 तक डब्ल्यूटीओ में एक सदस्य देश हैं। देखिए डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। देखिए इसके महानिदेशक का नाम कौन है? Doctor Ngozi Okonjo Iweala. Doctor Ngozi Okonjo Iweala WTO के महानिदेशक का नाम है। फ्रेंड्स, आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन है, भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली खिलाड़ी कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Uma Chetri. Uma Chetri friends भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली खिलाड़ी बन गई हैं। तो आप सभी ने ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स आइए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। उमा छेत्री असम की पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं जिनका सिलेक्शन भारतीय महिला टीम में हुआ है। बीसीसीआई महिला चयन समिति ने बांग्लादेश के खिलाफ 9 जुलाई से जो है शुरू होने वाली क्रमशः तीन मैचों की टी ट्वेंटी और एक दिवसीय श्रृंखला के रूप में भारतीय टीम की घोषणा कर दी है। उमा छेत्री असम के जो है बोकाखाट की रहने वाली है और वह एक प्रतिभाशाली जो है विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। आगामी बांग्लादेश दौरे के लिए भारतीय टीम का नेतृत्व जो है हरमनप्रीत कौर करेंगी। तो आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स आइए असम राज्य के बारे में हम लोग देख लेते हैं। असम राज्य की राजधानी गुवाहाटी है और असम के राज्यपाल का नाम गुलाब चंद्र कटारिया है। असम के मुख्यमंत्री का नाम हेमंत बिस्वा शर्मा है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे साथियों, आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं अगले क्वेश्चन। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हर्ष चौहान। हर्ष चौहान ने प्यारे साथियों जो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के पद से इस्तीफा दे दिया है। आइए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। हर्ष चौहान ने अपना कार्यकाल पूरा होने से आठ महीने पहले राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया है।
राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग एक भारतीय संवैधानिक निकाय है जिसे संविधान अधिनियम 2003 के माध्यम से स्थापित किया गया था। फ्रेंड्स, आप सभी ने याद रखिएगा। फ्रेंड्स, आज का जो अंतिम क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय जो है तैराकी चैंपियनशिप में किस तैराक ने बैक स्ट्रोक स्पर्धा में अपना नया रिकॉर्ड बनाया? इसका right answer option number B हो जाएगा, माना पटेल। आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। हैदराबाद में आयोजित राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में ओलंपियन माना पटेल ने नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया। माना पटेल ने महिलाओं की 100 मीटर बैक स्ट्रोक स्पर्धा में नया रिकॉर्ड बनाया है। वहीं लिनिसा एक्के ने महिलाओं की 200 मीटर जो है ब्रेस्ट स्ट्रोक स्पर्धा में भी नया रिकॉर्ड बनाया है। पटेल ने महिलाओं की 100 मीटर बैक स्ट्रोक स्पर्धा में एक तीन अड़तालीस के साथ नया रिकॉर्ड कायम किया। नीना जो है वेंकटेश ने भी महिलाओं की 50 मीटर बटरफ्लाई स्पर्धा में अपना राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। फ्रेंड्स, आप सभी ने इसे ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, आइए हम लोग पिछले दिनों के Current Affairs को रिवीजन करते हैं। हाल ही में ऑस्ट्रियाई grand prix formula one championship 2023 का टाइटल किसने जीता? इसका राइट आंसर मैक्स वेरस्टेपन हो जाएगा। हाल ही में जारी डब्ल्यू ई एफ के ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर रहा है? 67 में। देखिए, हाल ही में जारी जो है, हाल ही में भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया है? तुषार मेहता हो जाएगा। हाल ही में विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया गया? 2 जुलाई को। और हाल ही में 132वें डुरंड कप टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कोलकाता में। और हाल ही में जारी आईईपी रिपोर्ट 2023 में दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण जो है देश रहा है, तो इसका राइट आंसर अफगानिस्तान हो जाएगा। सबसे कम शांतिपूर्ण देश रहा है अफगानिस्तान। अगले क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसने कोल इंडिया के चेयरमैन का पदभार संभाला है? पीएम प्रसाद हो जाएगा। भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का वाणिज्यिक परिचालन कहाँ शुरू किया गया है? गुजरात में। किसने सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है? अतुल आनंद। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर समिट का आयोजन किया गया है गुरुग्राम के अंदर। फ्रेंड्स, आप सभी के लिए उदित सर ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके पिछले छः महीने के Current Affairs को कंपाइल किया है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये Current Affairs है।
जनवरी से लेकर जून तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट current affairs जो जो इम्पोर्टेंट है 600 current affairs इसमें है इस ई बुक में। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप सभी लोग इजीली ले सकते हो इस ई बुक को। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे साथियों, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो तो ये जो है current affairs आप सभी को ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से आप सभी लोग ले सकते हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, हाल ही में ऑस्ट्रियाई ग्रैंड प्रिक्स फार्मूला वन चैंपियनशिप 2023 का टाइटल किसने जीता, तो इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा आप सभी लोग इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much and wish you all the best.